N T A U G C NET यानी Nimi G net.
Download it on Google Play Store.
Hello नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम rohtash nimi है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G net पर। दोस्तों, क्या आपको भी डीआई से डर लगता है? क्या आपके भी डीआई के क्वेश्चन नहीं निकलते हैं? तो दोस्तों, अब डीआई का होगा डर ख़त्म, बिल्कुल 100%। ये वीडियो आप पूरा देखना दोस्तों। अब डीआई तो क्या, डीआई का बाप भी आएगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको 21 जून 2019 का जो एग्ज़ाम हुआ है उसके अंदर जो डीआई के क्वेश्चन आए, आए हैं वो हम आपको करके दिखाएंगे। इस वीडियो में आप देखना कि आप कितने आसानी से कितने आसानी से क्वेश्चन को निकाल सकते हैं। और मैं पूरे विश्वास के साथ कहता हूं दोस्तों, अगर आप ये वीडियो पूरा देखते हैं तो आपके डीआई के क्वेश्चन बिल्कुल आसानी से आ जाएंगे। और आपके अंदर जो एक डर बैठा हुआ है कि डीआई के क्वेश्चन हम नहीं कर सकते, तो वो नहीं जो है वो शब्द हट जाएगा और आप आज से ये कहने लग जाएंगे कि हाँ, हम डीआई के क्वेश्चन कर सकते हैं और डीआई का जो डर है आपके अंदर वो निकल जाएगा। तो इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान
दोस्तों, NTA UGC NET exam को देखते हुए हमने आप सभी के लिए एक स्पेशल पेड कोर्स लॉन्च किया है, complete study course for paper first. इस कोर्स में आपको क्या क्या मिलने वाला है? नंबर एक पे दोस्तों आपको all 10 unit study notes मिलेंगे हिंदी इंग्लिश में। नंबर दो पे दोस्तों आपको ऑल 10 यूनिट की एड फ्री वीडियोस मिलेंगी। नंबर तीन पे दोस्तों आपको सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में मिलेंगे। नंबर चार पे दोस्तों आपको 2012 से लेकर 2020 तक जो भी हमारे क्वेश्चन आए हैं वो यूनिट वाइज किए हुए मिलेंगे। जैसे कि हमारे रिसर्च के क्वेश्चन आज तक जो आ चुके हैं वो अलग है, आईसीटी के अलग है, कम्युनिकेशन के अलग है, सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। नंबर पांच पे दोस्तों जो सबसे यूनिक चीज आपको कहीं भी नहीं मिलेगी, हमने यूनिट में से सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी अलग किए हुए हैं। जैसे कि रिसर्च में हम बात करें type of research, type of hypothesis, type of sampling, इस तरह से हम बात करें टीचिंग में type of teaching method, model of teaching, इस तरह से सभी यूनिट के सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी आपको अलग किए हुए मिलेंगे। नंबर छह पे दोस्तों आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चंस के बारे में बताया जाएगा, इनके नोट्स दिए जाएंगे, इनकी वीडियोस आपको मिलेगी, प्लस में आपको लाइव मॉक टेस्ट भी मिलेगा इनका। दौरान आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें व्हाट्सएप पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आप 500 से लेकर 1000 रुपए में इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं और समय समय पे ऑफर चेंज होता रहता है, तो आप नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां से इस कोर्स को बाय कर सकते हैं। Thank you दोस्तों।
से देखना। ये देखिए दोस्तों, ये 21 जून 2019 को एग्ज़ाम आया था, उसमें ये क्वेश्चन है। सबसे पहले जो डीआई का क्वेश्चन होता है दोस्तों, उसमें जो स्टेटमेंट दी हुई होती है और जो फिगर दी हुई होती है टेबल, वो हमें समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसमें क्या दिया हुआ है। चलिए इसमें हम देखते हैं कि क्या दिया हुआ है। इसमें लिखा है, निम्नलिखित सारणी पर विचार करें जो 2012 से 2018 तक पिछले 7 वर्षों में कंपनी द्वारा बेचे गए विभिन्न प्रकार के एलईडी टेलीविज़न सेटों की संख्या लाखों में दिखाती है। अब देखिए इसके अंदर क्या है कि यहाँ पे अलग-अलग टेलीविज़न सेट दिए जिनकी स्क्रीन है 22 इंची, 24 इंची, 32 इंची, 40 इंची और 49 इंची दी हुई है। और ये यहाँ पे ईयर दी है कि 2012 में 24 इंची टेलीविज़न है वो कितने बिके थे, तो ये सभी ईयर दी है और ये इंच दी है। तो यहाँ से आप ग्राफ देख सकते हैं और ये टोटल 7 ईयर यहाँ पे हमें दिए हुए हैं।
ठीक है, यहाँ से हमें ये समझ में आ गई है टेबल। अब इसी बेस पे हमें क्वेश्चन करने हैं दोस्तों। तो चलिए सबसे पहला हम क्वेश्चन करते हैं। इसके अंदर इन्होंने कहा है कि सभी सात वर्षों में उनचास इंच आकार के टेलीविज़न सेटों की कुल बिक्री कितनी है, ये हमें बताना है। ये देखिए इसमें ये देखते हैं कि उनचास इंच कौन सा दोस्तों, ये है हमारे पास। इसकी कुल बिक्री हमें बतानी है, यानी कि 2012 से लेके 2018 तक जितने सेट हमें हमारे बिके वो सभी हमें बताने हैं। तो इसके अंदर क्या है दोस्तों, इसके अंदर सिंपली हमें इनका प्लस करना है, जोड़ करना है। अब देखिए इस क्वेश्चन को जल्दी से जल्दी कैसे करें, ये बात यहाँ पे आती है। यहाँ पे काफ़ी जो दोस्त है वो क्या करेंगे, ट्रेडिशनल मेथड लगाएंगे, और आप वो ट्रेडिशनल मेथड भी लगा सकते हैं, जैसे आठ जोड़ा, फिर छः जोड़ा, फिर पाँच जोड़ा, इस तरीके से करके वो ट्रेडिशनल मेथड भी लगा सकते हैं जो आपको स्टेबल करे। और एक मैंने तरीका आपको बताया था कि किस तरह से हम एडिशन करते हैं, तो उस हिसाब से हम देखते हैं। मैंने आपको बताया था कि आप एक बीच की संख्या ले लीजिए, कोई भी बीच की संख्या ले लीजिए। तो मैं यहाँ पे 120 जो है वो बीच की संख्या ले लेता हूँ और उनमें देखता हूँ कि कौन कितना ज़्यादा है कितना कम है। अब देखिए 118 है, 118 क्या है कि दो कम है, 136 प्लस 16 लिख लिया हमने। 145 है वो 120 से कितना है, पच्चीस ज़्यादा है, तो ये प्लस के 25 लिख लिया। इस तरीके से हमने सारे के सारे लिख लिए। <coughs> ये देखिए 100 है, 100 120 से क्या है कि 20 कम है, तो ये यहाँ पे मैंने लिख लिया। अब हम क्या करेंगे, जो प्लस के माइनस के जो कट रहे हैं उनको हम काट देंगे। ये देखिए ये 35 से ये हमारा 35 कट गया। और उसके बाद में देखिए जैसे हमारे पास ये है प्लस के 10 है और ये माइनस के 20 है, तो यहाँ से क्या रह जाएगा, माइनस के 10 यहाँ से हमारे पास रह गया। अब देखिए यहाँ पे माइनस के 2 है, ये प्लस के 16 है, तो यहाँ पे कितना रह जाएगा, प्लस के 14 ये हमारे पास रह गए। अब देखिए हमारे पास तीन चीज़ें रह गई, एक तो प्लस के 14, प्लस के 25, माइनस के 10। अब देखिए ये हम फिर से काट देते हैं, माइनस दस जब हम प्लस के 25 में से माइनस करेंगे तो यहाँ पे कितना रह जाएगा हमारे पास, 15 रह जाएगा। अब हमारे पास क्या रह गया, प्लस के 15 और प्लस के 14, ये कितने हो जाएंगे हमारे पास, उनतीस यहाँ पे हो जाएंगे। तो आप इस चीज़ को एक बार ध्यान में रखिए, यहाँ से हमारे पास क्या आ गया, उनतीस आ गया। ठीक है, यहाँ पे हमने लिख लिया, ये उनतीस लिख लिया। और हमने कितना माना था, 120 माना था। और ये कितने हैं, ये सेवन है दोस्तों, यहाँ से लेके यहाँ तक है। एक सौ बीस गुना में सेवन, बारह सत्ते चौरासी, आठ सौ चालीस प्लस में उनतीस, ये हम कर देते हैं नौ छः आठ, ये कितना हो गया दोस्तों, आठ सौ उनहत्तर। तो आठ सौ उनहत्तर किसके अंदर है, ये ऑप्शन नंबर फोर के अंदर दिया हुआ है। तो देख लो दोस्तों आपके सामने, आपके सामने कितना जल्दी मैंने फटाक से ये कर दिया। तो इसी तरीके से आप भी कर सकते हैं। और ये तो मैंने आपको समझाने के लिए इतना टाइम लिया, अगर मैं खुद अपने हिसाब से करता तो बहुत ही जल्दी इसको कर पाता।
तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ दोस्तों कि आप ये तरीका भी यूज़ कर सकते हैं, ये मैंने आपको पहले भी बताया था। और इस तरीके से आप बहुत ही जल्द सम कर सकते हैं, एडिशन कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं किसी भी संख्या को। तो जैसा भी आपको सही लगे वो तरीका आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसको आप ट्राई करके ज़रूर देखना। तो चलिए दोस्तों अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा थर्टी टू, बत्तीस नंबर। इसमें इन्होंने कहा है कि 2013 की तुलना में 2017 में 32 इंच एलईडी टेलीविज़न सेटों की बिक्री में अनुमानित प्रतिशत वृद्धि या कमी क्या थी। अब देखिए इसने क्या कहा है। सबसे पहले 32 इंची, 32 इंची कौन सा ये है हमारा, इसके अंदर 2013, 2013 का क्या है दोस्तों, ये है 112। और फिर 2017, 2017 में क्या है 175। ये कह रहा कि 2013 से 2017 में जो हमारी बिक्री हुई है उसमें बिक्री बढ़ी है या घटी है वो हमें बताना है और प्रतिशत बताना है हमें। और इसका मैंने एक फॉर्मूला बताया था दोस्तों, मैंने बताया था कि फाइनल वैल्यू माइनस में इनिशियल वैल्यू, फाइनल वैल्यू मतलब 2017 की वैल्यू, इनिशियल वैल्यू मतलब 2013 की वैल्यू बटे में इनिशियल वैल्यू, इनिशियल वैल्यू मतलब यानी कि शुरू की जो वैल्यू है 2013 की 112 गुना में हमने क्या किया था 100 यहाँ पे किया था। ये मैंने आपको जो इससे एक वीडियो छोड़ के पहले वाली जो वीडियो थी उसमें मैंने आपको बताया था परसेंटेज, एवरेज, रेशो किस तरह से हम निकालते हैं। तो आप चाहे तो वो वीडियो देख सकते हैं। वो वीडियो देखने के के बाद आप बिल्कुल आसानी से डीआई के क्वेश्चन निकाल सकते हैं। अब देखिए इस फॉर्मूले के बेस पे हम किस तरह से ये करें। देखिए यहाँ पे 100, सबसे पहले हम 117 है, 175 में से माइनस करेंगे 112 को माइनस करेंगे और फिर 112 गुना में 100 यहाँ पे करेंगे। अब सबसे पहली बात ये आती है कि 175 में से 112 आप कर लीजिए, मैं कर लेता हूँ कितना आएगा इसका। जब हम 175 में से 112 करते हैं तो ये आ जाएगा दोस्तों हमारे पास 63 यहाँ पे आ जाएगा। अब देखिए 63 हमारे पास आ गया, 175 में से 112 माइनस किया एक सिक्स, सिक्सटी थ्री बटे में 112 गुना में 100। अब देखिए इसको जब आप सोल्व करेंगे यानी कि सॉल्यूशन करेंगे, इसको कट वगैरह करेंगे तो ये यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा 56.25 हमारे पास आ जाएगा। अब यहाँ पे ये बात आती है दोस्तों, छप्पन पॉइंट पच्चीस हमारे पास आ गया, तो हम ऑप्शन नंबर टू पे क्लिक करें या फिर थ्री पे क्लिक करें। अब देखिए हम टू का जो ऑप्शन नंबर है वो ही राइट करेंगे क्योंकि ये 25 है दोस्तों, पॉइंट पच्चीस है, पॉइंट पच्चीस को हम छप्पन के करीब ही मानेंगे। अगर ये पॉइंट पचास से ज़्यादा होता, जैसे पॉइंट साठ होता, तो हम सत्तावन मान सकते थे। तो यहाँ से इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर टू होगा।
तो देखो दोस्तों कितना आसान क्वेश्चन है, कितने दो क्वेश्चन किए हैं हमने अभी तक, दोनों के दोनों क्वेश्चन कितने आसान हैं और आप लोग वैसे ही डीआई से डरते हैं। और आगे अब हम तीन क्वेश्चन और करने वाले हैं, वो भी आप देखना कितने आसान क्वेश्चन हैं।
दोस्तों अगर आपको UGC NET paper second सभी सब्जेक्ट के 2012 से लेके 2023 तक क्वेश्चन पेपर चाहिए विद ऑफिशियल आंसर की और आंसर टिक, तो आप हमारी वेबसाइट Nimi ji net ज़रूर विजिट करना। यहाँ पे आपको सभी सब्जेक्ट के क्वेश्चन पेपर के साथ साथ स्टडी नोट्स भी मिलने वाले हैं। अगर आपको स्टडी नोट्स भी चाहिए प्लस में लाइव मॉक टेस्ट भी लेने हैं तो हमारी वेबसाइट Nimi ji net ज़रूर विजिट करना। Thank you दोस्तों।
तो चलिए दोस्तों अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये हमारा क्वेश्चन नंबर तैंतीस है। इसके अंदर इन्होंने कहा है कि किस आकार के एलईडी टेलीविज़न सेटों की बिक्री सभी सालों में सबसे ज़्यादा है। अब देखिए इसमें हमें सभी टेलीविज़न सेट देखने हैं कि ये जैसे ये टेलीविज़न सेट है, इनमें से कौन से टेलीविज़न सेट की बिक्री सबसे ज़्यादा हुई है सभी सालों में, ये सभी सालों के जोड़ने हैं। अब यहाँ पे एक जो ट्रिक यूज़ करनी है वो देखिए हम क्या ट्रिक यूज़ करेंगे। कुछ दोस्त क्या करेंगे कि ये सभी के सभी जो सेट है इनका जोड़ करेंगे, जैसे उनचास इंच टेलीविज़न सेट है इसका जोड़ करेंगे, इसका करेंगे, इसका करेंगे, इसका, इसका, इन सभी का करेंगे। लेकिन ऐसा हमें नहीं करना दोस्तों। हमें क्या करना है कि सबसे पहले ऑप्शन में देखिए, ऑप्शन में कौन कौन से दिए हुए हैं। बाईस इंची ये दिया हुआ है, चौबीस इंची ये दिया हुआ है, बत्तीस इंची ये दिया हुआ है और फिर उनचास इंची ये दिया हुआ है। दोस्तों यहाँ पे जो ध्यान देने वाली बात ये है कि यहाँ पे सबसे पहले ऑप्शन में देखिए, ऑप्शन में क्या दिया हुआ है। ऑप्शन में बाईस इंची यानी कि ये, चौबीस इंची ये रहा, बत्तीस इंची ये रहा और उनचास इंची ये रहा, यानी कि ये चार दिए हुए हैं। तो हम चालीस इंची को भूल जाएंगे एक टाइम के लिए, उसके बाद हम क्वेश्चन करने की कोशिश करेंगे। अब देखिए इन चारों के अंदर हम कैसे डिफाइन करें कि किसके सेट सबसे ज़्यादा बिके हैं, किसकी बिक्री ज़्यादा हुई है। देखिए इसका तरीका भी मैं आपको बताता हूँ। देखिए यहाँ पे सबसे पहले तो मैंने आपको बताया कि आप सबसे पहले इंडिकेट कर लीजिए हमें क्या-क्या निकालना है। ये हमने चारों को मार्क कर लिया, यहाँ पे देख सकते हैं आप। उसके बाद हम क्या करेंगे, डीआई के अंदर सबसे पहले हम अनुमान लगाने की कोशिश करते हैं। अब ये देखिए चौबीस इंच टेलीविज़न सेट लेते हैं, इसके अंदर जो सौ से कम है वो ये देखिए पिचासी है, सत्तर है, पचानवे है, और इसके अंदर बाईस इंची के अंदर पिचासी कम है और इसके अंदर पिचासी एक बार आया है। लेकिन चौबीस इंची के अंदर तीन बार जो डिजिट है वो सौ से कम हुई है, सौ से कम बिक्री हुई है, यहाँ पे हम देख सकते हैं। तो ये जो होगा दोस्तों चौबीस इंची, ये तो सबसे कम हो जाएगा और यहाँ पे हमें क्या बताना है, सबसे ज़्यादा निकालना है। तो ये हो जाएगा हमारा सबसे कम हो जाएगा, तो इसको हम ऐसे ही छोड़ देंगे। ये हो गया हमारा नेगलेक्ट हो गया। और उसके बाद में जैसे ये हमने उनचास था, उनचास हमने पीछे निकाला था, छः सौ उनहत्तर निकाला था, तो इसका तो हमें पता ही है, ये भी एक साइड के एक टाइम के लिए छोड़ देंगे साइड में।
अब बात आती है दोस्तों 22 इंची और 32 इंची। अब इन दोनों के अंदर देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे इनकी डिजिट आप थोड़ा सा ध्यान लगा के देखिए, ये डिजिट है 100 है, 106 है, 115 है, 100 है और 115 है, 125 है, यानी कि 125 और 1500 से ऊपर इनकी नहीं गई है। लेकिन 32 के अंदर जब हम आते तो यहाँ पे देखिए 124, 112, 160, 145, 175, 170, तो यहाँ से हमें ऑटोमेटिक तरीके से पता चल रहा है कि 22 इंची से 24 इंची से सबसे ज़्यादा बिक्री किसकी हुई है, 32 इंची की हुई है। अब बात आती है, एक 32 इंची रह गया हमारा, एक रह गया उनचास इंची रह गया। अब देखिए, अब इनमें भी कंपेयर करके देख लीजिए, यहाँ पे 124 है, यहाँ पे 118 है, यहाँ पे 112, एक सौ, 136 है, यहाँ पे 85, यहाँ पे 145 है। चलिए ये दो तो थोड़ी सी ज़्यादा है इनमें। फिर देखिए 160 है, यहाँ पे 85, 145 है, ये 100 है, ये 175 है, ये 130 है, ये 170 है, ये 155 है। तो इनसे भी आप देख सकते हैं कि ये जो 32 है, 32 की जो डिजिट है वो कहीं ना कहीं ज़्यादा हमें लग रही है। तो और अगर आप अपना डाउट क्लियर करना चाहे तो इन दोनों को ऐड भी करके देख सकते हैं। अगर आप चाहे कि हमारा जो आंसर है वो बिल्कुल परफेक्ट निकलना चाहिए तो परफेक्शन के लिए आप इन सभी डिजिट को प्लस करके देख सकते हैं। और इन इसकी जो डिजिट है वो हमने पीछे प्लस की थी, वो आई थी 869 आई थी। तो यहाँ से आप इस तरह से बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन निकाल सकते हैं दोस्तों। हमें सभी के सभी जोड़ करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो डीआई के अंदर मोस्टली जो 95% जो क्वेश्चन किए जाते हैं इसी तरीके से किए जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं कि जो हमारा आंसर आएगा, आंसर आएगा 32 32 इंची टेलीविज़न सेट, यहाँ से हमारा आंसर निकल जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि किस तरह से हमें जल्द से जल्द आंसर निकालना है और कितना आसान हमारा डीआई है। तो दोस्तों एक और चीज़ जो हमें यहाँ पे ध्यान देने वाली है वो ये है कि कई बार हम अनुमान लगाते तो वो अनुमान गलत भी हो सकता है। तो अगर आपको कहीं भी किसी भी तरह का कोई डाउट हो, किसी जोड़ हम कर रहे हैं, जैसे कि हमने बताया था कि 22 और 24 इंची में, 32 इंची में, जैसे हम, वैसे तो मैंने ये डिजिट दिखा दी कि ये 100 से देखिए कितना कम है, 85 कम है, 70 कम है, 95 कम है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको दिखा दी। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं आपको डाउट हो तो आप एक बार उनको प्लस करके देख लीजिए ताकि आप बिल्कुल श्योर हो जाए कि ये कम है, ये ज़्यादा है। तो देखिए अनुमान अनुमान होता है, अनुमान हमारा गलत भी हो सकता है और सही भी हो सकता है। तो अगर आप एक्यूरेट आंसर निकालना चाहते हैं तो आप एक बार उनका कहीं भी डाउट हो तो उनका अच्छे से जोड़ करके उसको करने की कोशिश कीजिए। और ये आप तब कीजिए जब आपके पास एग्ज़ाम के अंदर ज़्यादा टाइम हो, तब आप अच्छे से जोड़ करने की कोशिश कीजिए। अगर आपके पास टाइम बहुत कम है, बहुत कम टाइम है, तो आप अनुमान पे ही चलिए। तो चलिए दोस्तों अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं।
ये देखिए दोस्तों, ये हमारा क्वेश्चन नंबर चौंतीस है। इसके अंदर इन्होंने कहा है कि सन 2013 और 18, सबसे पहले 2013 और 18 किसके अंदर, चौबीस चालीस इंची के अंदर, 40 इंच ये हो गया सन 2013, 13 का हमारा ये हो गया और 18, 18 का हमारा ये हो गया। सन 2013 और 18 में बिकने वाले 40 इंच के टेलीविज़न सेटों की संख्या में अंतर क्या है। अब देखिए अंतर पूछा हुआ है इन्होंने, अंतर बिल्कुल आसान है दोस्तों, 110 में से माइनस चौरानवे कर दीजिए, ये कितना आ गया, 16 आ गया हमारे पास। अब देखिए 16 तो आ गया हमारे पास, अब ये 16 क्या है, एक करोड़ साठ लाख है या फिर क्या है, ये हमें पता होना चाहिए। अब सबसे पहले ही हमने एक चीज़ पढ़ी थी, मैं आपको दिखा देता हूँ, शायद आप भूल गए हों। ये देखिए शुरू के अंदर ये था हमारा, यहाँ पे इन्होंने दिया लाखों में, संख्या क्या है दोस्तों, लाखों में है, संख्या लाखों में दी हुई है। तो हमारा जो ये आंसर जो आएगा, ये जो डिफरेंस जो आएगा यहाँ पे, हाँ ये देखिए ये हमने किया था 110 में से जब हम माइनस चौरानवे करेंगे तो ये आएगा हमारे पास 16। तो 16 क्या होगा, 16 लाख होगा दोस्तों। तो 16 लाख देखिए ये ऑप्शन नंबर 4 है या ए है, ए है हमारा दोस्तों। यहाँ से आप देख सकते हैं इकाई ढाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख, यानी कि 16 लाख जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है। तो आप बताइए दोस्तों ये कितना आसान क्वेश्चन, आप क्यों डरते हैं? आप खुद अपना कमेंट बॉक्स में जवाब ज़रूर देना कि क्या आपको अभी भी डीआई से डर लगता है या नहीं लगता। अगर आपको डर नहीं लग रहा तो आप बताइए सर कि हमें डर नहीं लग रहा, एंड थैंक यू. और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे ना तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर किया करो दोस्तों, और इसको शेयर भी किया करो, और कमेंट बॉक्स में अपना जवाब ज़रूर दिया करो कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लग रही है, ताकि हम आपसे प्रेरित होकर और भी अच्छी अच्छी वीडियोस बनाएं। तो चलिए दोस्तों अब हम एक और लास्ट क्वेश्चन देखते हैं जिससे आपका डीआई से बिल्कुल डर ख़त्म हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे इन्होंने क्या कहा है, किस एलईडी टीवी सेट के लिए सभी सात वर्षों में कुल बिक्री न्यूनतम है। अब सब पहले हमने क्या निकाला था, अधिकतम निकाला था कि कौन से टेलीविज़न सेट सबसे ज़्यादा बिके हैं। अब क्या निकालना है, सबसे कम कौन से बिके वो हमें निकालना है। तो सबसे पहले इसके अंदर हम क्या करेंगे दोस्तों, वही काम करेंगे जो हम करते हुए आ रहे हैं कि इसमें सबसे पहले जो ऑप्शन है, ऑप्शन देखेंगे कि क्या क्या दिया है। ऑप्शन में हमें बाईस इंची दिया है, चौबीस दिया है, उनचास दिया है और चालीस दिया है। अब देखिए यहाँ पे जो बत्तीस है, बत्तीस इन्होंने छोड़ दिया और बत्तीस हमने क्या निकाला था, ये सबसे ज़्यादा बिक्री हो रहा था तो ये इन्होंने अलग से निकाल दिया। अब देखिए अब इसमें ये क्वेश्चन किस तरह से करेंगे मैं आपको बिल्कुल आसान तरीके से बताता हूँ। देखिए इसके अंदर हम क्या करेंगे, वही तरीका इसके अंदर हम अपनाएंगे जो पहले अपनाया था। सबसे पहले हम दो डिजिट ले लेते हैं, जैसे 22 और 24, इन दोनों को देखते हैं, इन दोनों के अंदर कौन सा कम है कौन सा ज़्यादा है। ये देखिए दोस्तों, हमें एक चीज़ ध्यान में रखिए, हमें कम वाला देखना, जो कम है सबसे ज़्यादा कम है वो हमें देखना है। ये देखिए ये 85 है, ये कितना कम है यहाँ से, ये हम अप्रोक्सीमेट लगा के चल सकते हैं, ये हमारा 70 कम है, ये फिर है 36 कम है, फिर है ये हमारा 18 कम है, यानी कि 60, 36, 18 इतना कम हो गया। और आगे देखते हैं ये ज़्यादा कितना है, ज़्यादा भी देखिए ये 15 ज़्यादा है, और फिर ये पन, ये फिर 15 ज़्यादा है, और फिर यहाँ पे कितना ज़्यादा है, ये है हमारा 55 ज़्यादा है, और फिर ये कितना ज़्यादा है 25 और 5 30 ज़्यादा है। तो यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो हमारा कम जो होगा वो ये होगा दोस्तों। देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारे सामने एक डाउट क्रिएट हो रहा है कि 22 और 24 में से किसकी बिक्री ज़्यादा हुई है किसकी कम हुई है, ये सही से हम पता नहीं लगा पा रहे। तो इसके लिए हम अपना डाउट क्लियर करने के लिए एक एक चीज़ लिख लेते हैं ताकि हमारा आंसर सही से आ जाए। मैंने आपको पहले भी बताया था कि हम संभावनाओं पर चलते, लेकिन डाउट क्लियर करने के लिए हम सारी चीज़ें लिख सकते हैं। तो चलिए हम लिख के देखते हैं क्या इसका आंसर आएगा। इसमें यहाँ पे हम लिख लेते हैं ये कितना है, प्लस के 15 है, ये हमने 15 लिख लिए ज़्यादा है। और ये कितने हैं दोस्तों, ये है हमारे 30 और ये है प्लस के 45 ज़्यादा, और उसके बाद में है ये है प्लस के 30 ज़्यादा, ठीक है। और यहाँ पे माइनस में कितने हैं, ये देखिए माइनस में यहाँ पे हम लिख लेते हैं, माइनस के कितने हैं, ये है 54 और 15 में कितने हो जाएंगे दोस्तों, ये अप्रोक्सीमेट अप्रोक्सीमेशन पे हमें चलना होता दोस्तों। ये है हमारे 70 यहाँ पे माइनस के लिख लिए, और फिर है 100, ये देखिए ये कितना है 36, यानी कि ये माइनस के 36 यहाँ पे हमने लिख लिए। अब उसके बाद में है ये है 106, 106 124 से कितना कम है, ये है 18 कम है दोस्तों, ये हाँ हमने यहाँ पे 18 लिख लिया। अब देखिए यहाँ पे माइनस के 36, माइनस के 70 और माइनस के 18, और यहाँ पे कितना है, यहाँ पे ये देखिए 15 और 45, 15 और 45 को करेंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों हमारे पास, ये आ जाएगा हमारे पास 60 आ जाएगा, इन दोनों का आ गया 60 और ये है हमारे प्लस के 30। अब देखिए इसके अंदर क्या हो गया, 30 और 60 ये हो गया 90 हो गया, और इसके अंदर देखिए 90 तो यही हो गया, 100, 106 तो यही हो गया हमारा, और 18 ये हो गया। तो यानी कि ये माइनस के ज़्यादा है। ये जो है दोस्तों, ये जो 22 और 24 के अंदर 22 जो है ये इसकी बिक्री सबसे कम होगी, यहाँ से आप निकाल सकते हैं। और एक और जो दूसरा तरीका मैं आपको जैसे बताता हुआ आ रहा हूँ, ट्रेडिशनल जो मेथड है हमारा, उसमें आप बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं हो सकते। आप क्या कीजिए, उसमें टाइम आपका थोड़ा सा ज़्यादा ज़रूर लगेगा। आप इनको जो हम शुरू से जिस तरीके से प्लस करते हुए आ रहे हैं, पचासी को प्लस कर लीजिए, सौ को, एक सौ छः को, एक सौ पंद्रह को, इन सभी को प्लस कर लीजिए, इसको प्लस कर लीजिए और इन दोनों में देख लीजिए कौन ज़्यादा है कौन कम है। ये तरीका भी आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जो मैंने अभी तरीका बताया था कि ये देख लीजिए कितना ज़्यादा, ये कितना ज़्यादा, उसमें काफ़ी दोस्तों को थोड़ी दिक्कत हो सकती है। जैसा भी आपको स्टेबल लगे उस तरीके से आप कर सकते हैं दोस्तों। तो मैंने जो तरीका बताया था उस हिसाब से क्या है, ये सबसे हमारा कम है। अब अब ये दो तो हमने फाइनल कर लिए दोस्तों, ये कर लिया, ये कर लिया, तो इसके अंदर क्या आया हमारा, ये बाईस है, ये चौबीस से कम है। अब बात आती है चालीस और उनचास के अंदर बात आती है। अब देखिए इन दोनों के अंदर हम देखने की कोशिश करते हैं कि कौन कम है और कौन ज़्यादा है। तो यही जो तरीका आप लगा सकते हैं जो मैंने अभी लगाया था, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ग्रीन जो है, सॉरी ब्लू जो है वो एक सौ अठारह से कम है, ये कम है, ये कम है, ये तो इस तरीके से आप कम देख सकते हैं। इसमें देखिए उनचास और चालीस के अंदर जो ब्लू है वो सारे के सारे कम दिए हुए हैं, इसमें से सारे के सारे ये कम है। तो यहाँ से क्या होगा, उनचास और चालीस के अंदर क्या होगा, चालीस कम हो जाएगा उनचास से, ठीक है। और अब हमारे पास क्या बच गया दोस्तों, एक बाईस बच गया और एक हमारे पास चालीस बच गया। बाईस और चालीस ये दो चीज़ हमारे पास बच गई। अब इन इन दोनों के अंदर देखिए कौन कम है और कौन ज़्यादा है। अब देखिए ये पचासी एक सौ बारह से कम है, ठीक है, ये बड़ा हो गया, चौरानवे से बड़ा हो गया, और एक सौ छः है फिर ये कम है, फिर एक सौ पंद्रह है ये ज़्यादा है, फिर सौ है ये भी ज़्यादा है पचासी से, और फिर एक सौ पंद्रह है ये भी ज़्यादा है, और एक सौ पच्चीस है ये भी ज़्यादा है। तो यानी कि ये सारे के सारे लगभग ज़्यादा आ रहे हैं चालीस वाली डिजिट से। तो यहाँ से आप क्या कह सकते हैं कि जो चालीस के जो सेट है वो सबसे कम बिक्री हुई है, चालीस वाले सेटों की सबसे कम बिक्री हुई है। और आप देख लेना दोस्तों, यहाँ पे आप निकाल के देखना, आंसर निकाल के देखना, इनका प्लस करके देखना चारों का, और फिर देखना जहाँ तक मेरा आइडिया है चालीस ही इसका आंसर आएगा, चालीस मीन्स ये इसका आंसर आएगा, फोर इसका आंसर आएगा। और कई दोस्त जैसे यहाँ पे देख सकते हैं कि आंसर नंबर थ्री दिया हुआ है, लेकिन ये आंसर गलत भी हो सकता है दोस्तों, ये आंसर गलत है। आप सही से देखना, इनका जोड़ करके देखना, बाईस का, चौबीस का, चालीस का, उनचास का, और देखना कि इसका आंसर थ्री आ रहा है या फोर आ रहा है। आप सभी अपने अपने जवाब है कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालना, ताकि हमें पता चल सके कि आपको कितना कुछ आ रहा है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपके अंदर डीआई का जो डर है वो काफ़ी हद तक निकल गया होगा। और एक और वीडियो भी हमने बनाई थी दोस्तों, कल इवनिंग को बनाई थी, उसके अंदर भी हमने जून दो हज़ार उन्नीस का पेपर करवाया था, उसके अंदर भी आप देख सकते हैं कि कितने आसान क्वेश्चन आए थे और किस तरह से हम आसानी से कर सकते हैं। तो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। ये दोनों वीडियो देखने के बाद आपके अंदर डीआई का जो डर है वो काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको अभी भी किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट बॉक्स के ज़रिए यहाँ पे व्हाट्सअप भी कर सकते हैं या कमेंट भी लिख सकते हैं हमें यूट्यूब के ऊपर।
दोस्तों अगर आप चाहें तो हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको बहुत अच्छे तरीके से स्टडी करवाएंगे। नंबर एक पे दोस्तों हम आपको all 10 unit study notes देंगे न्यू अपडेटेड सिलेबस के अनुसार, प्लस में सितंबर 2020 में जो क्वेश्चन आए हैं उसके अनुसार हमने ये नोट्स तैयार किए हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको ऑल 10 यूनिट के वीडियोस देंगे, एड फ्री वीडियोस आपको मिलने वाली है। इसके साथ साथ नंबर 3 पे दोस्तों हम आपको 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में विद आंसर की आपको मिलने वाले हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक टीचिंग के क्वेश्चन अलग देंगे, रिसर्च के अलग देंगे, कम्युनिकेशन के अलग देंगे। इस तरह से सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग अलग मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चन के बारे में बताएंगे, प्लस में आपको नोट्स भी देंगे। इसके साथ साथ दोस्तों फ्री में हम आपको 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक old year question paper second भी देंगे विद आंसर की। और इसके साथ साथ दोस्तों हम आपका लाइव मॉक टेस्ट लेंगे यूट्यूब पे। तो दोस्तों अगर आपको एक कोर्स ज्वाइन करना है तो हमें जल्दी से जल्दी व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कीजिए या फिर लिंक हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है।
दोस्तों NTA UGC NET exam को देखते हुए हमने आप सभी के लिए एक स्पेशल पेड कोर्स लॉन्च किया है, complete study course for paper first. इस कोर्स में आपको क्या क्या मिलने वाला है। नंबर एक पे दोस्तों आपको all 10 unit study notes मिलेंगे हिंदी इंग्लिश में। नंबर दो पे दोस्तों आपको ऑल 10 यूनिट की एड फ्री वीडियोस मिलेंगी। नंबर तीन पे दोस्तों आपको सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में मिलेंगे। नंबर चार पे दोस्तों आपको 2012 से लेकर 2020 तक जो भी हमारे क्वेश्चन आए हैं वो यूनिट वाइज किए हुए मिलेंगे। जैसे कि हमारे रिसर्च के क्वेश्चन आज तक जो आ चुके हैं वो अलग है, आईसीटी के अलग है, कम्युनिकेशन के अलग है, सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। नंबर पांच पे दोस्तों जो सबसे यूनिक चीज आपको कहीं भी नहीं मिलेगी, हमने यूनिट में से सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी अलग किए हुए हैं। जैसे कि रिसर्च में हम बात करें type of research, type of hypothesis, type of sampling, इस तरह से हम बात करें टीचिंग में type of teaching method, model of teaching, इस तरह से सभी यूनिट के सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी आपको अलग किए हुए मिलेंगे। नंबर 6 पे दोस्तों आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चंस के बारे में बताया जाएगा, इनके नोट्स दिए जाएंगे, इनकी वीडियोस आपको मिलेगी, प्लस में आपको लाइव मॉक टेस्ट भी मिलेगा इनका। दौरान आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें व्हाट्सएप पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आप 500 से लेकर 1000 रुपए में इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं और समय समय पे ऑफर चेंज होता रहता है, तो आप नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां से इस कोर्स को बाय कर सकते हैं। Thank you दोस्तों।